नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके खास चैनल रेटिट में। और आज मैं लेकर आया हूँ बुद्धि परीक्षण। जैसा आप जानते हैं, इससे पहली Video में हमने बुद्धि क्या है वो पता किया, बुद्धि लब्धि क्या है, ठीक है, और बुद्धि लब्धि के जो स्तर है वे क्या क्या है। आज हम बुद्धि परीक्षण के बारे में पढ़ेंगे, मतलब कैसे पता लगाया जाता है कि सामने वाले की बुद्धि कितनी है, उसका परीक्षण करना है। तो आइए उसके बारे में बात करते हैं, डिटेल में चर्चा करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो बुद्धि है, थोड़ा सा बता दें इसके बारे में, वो किसी भी व्यक्ति की बुद्धि का पता लगाने के लिए विभिन्न प्रकार के बुद्धि परीक्षणों का निर्माण किया गया है। विभिन्न मनोवैज्ञानिकों ने समय-समय पर विभिन्न बुद्धि परीक्षण बनाए। इनको मुख्य रूप से दो वर्गों में विभाजित किया गया है। तो कमाल की बात है कि जो बुद्धि परीक्षण है वे दो वर्गों में विभाजित है। अब वे दो वर्ग कौन-कौन से हैं? पहले वर्ग की हम बात करें तो पहला वर्ग है व्यक्तिक बुद्धि परीक्षण, यानी कि जिसको आप पर्सनली, अ, अ, ऑर्गेनाइज करते हैं। इसमें एक समय पर एक ही व्यक्ति पर किया जा सकता है और इसका आरंभ बिने ने किया। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पे बन जाता है कि बुद्धि परीक्षण कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। पहला कौन सा है? व्यक्तिक बुद्धि परीक्षण। इसका जो, अ, शुरुआत यानी आरंभ इसने किस, किसने किया? इसका आरंभ बिने ने किया। बात करें दूसरे प्रकार के बुद्धि परीक्षण की, तो दूसरा प्रकार का जो बुद्धि परीक्षण है वो है सामूहिक बुद्धि परीक्षण। ये तो अकेले अकेले पे किया जाएगा, ये पूरे ग्रुप पे किया जाएगा, समूह पे किया जाएगा। यह परीक्षा एक समय में अनेक व्यक्तियों की ली जाती है। इसका आरंभ प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका में हुआ था। कहां हुआ था? अमेरिका में। कब हुआ था? प्रथम विश्व युद्ध के दौरान हुआ था। कारण यह था कि सरकार मनुष्यों की मानसिक योग्यताओं के अनुसार उनको सेना में सैनिक अफसरों व कर्मचारियों के अन्य पदों पर नियुक्त करना चाहती थी। अब एक साथ बहुत सारे सैनिक भर्ती करने हैं, उनकी बुद्धि लब्धि भी चेक करनी है, तो सामूहिक बुद्धि परीक्षण वहां पर लिया गया था। तो कितने प्रकार के बुद्धि परीक्षण होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, व्यक्तिक और सामूहिक। व्यक्तिक एक आदमी पे होता है, सामूहिक एक ग्रुप पे होता है। व्यक्तिक की शुरुआत बिने ने की थी, सामूहिक की शुरुआत प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अमेरिका में हुई थी। ठीक है, आगे बात करते हैं कि, अ, जो व्यक्तिक और सामूहिक दोनों प्रकार के जो परीक्षण होते हैं, इनके दो सब पार्ट्स होते हैं, भाषात्मक और क्रियात्मक। ध्यान दीजिएगा, ये व्यक्तिक के भी प्रकार है और ये सामूहिक के भी प्रकार है। जो सामूहिक बुद्धि परीक्षण होता है और जो व्यक्तिक बुद्धि परीक्षण है, उनके दो पार्ट है। पहला होता है भाषात्मक, दूसरा होता है क्रियात्मक। तो चलिए बात करते हैं दोनों के बारे में। जो भाषात्मक परीक्षण होता है, इसमें भाषा का प्रयोग किया जाता है, इसमें भाषा का प्रयोग किया जाता है, वह अमूर्त बुद्धि की परीक्षा ली जाती है। अमूर्त बुद्धि जो आपके सामने नहीं है, जो आपके समक्ष नहीं है, वही अमूर्त बुद्धि है। इसका मुख्य उद्देश्य है कि व्यक्ति को लिखने पढ़ने का कितना ज्ञान है, तो यह लिखने पढ़ने के ज्ञान का पता लगाती है। उसे प्रश्नों के उत्तर लिखकर गोला बनाकर, गुणा बनाकर, रेखांकित करके देने होते हैं। इस परीक्षा में निम्न प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। पहला प्रश्न है अंक गणित के प्रश्न। अंक गणित के प्रश्न जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। व्यवहारिक ज्ञान से संबंधित प्रश्न, केस स्टडी हम इसको बोल सकते हैं एक तरीके से। निर्देश के अनुसार प्रश्नों के उत्तर, आपको निर्देश दिए जाएंगे उसके अनुसार आपको उत्तर देने होंगे। समानार्थी या विलोम शब्द, तो समानार्थी विलोम शब्द भी आपके भाषात्मक परीक्षण में आते हैं। तो भाषात्मक परीक्षण में पांचवा जो पॉइंट आता है होता है बेतरतीब शब्दों का तरतीब शब्दों में लिखना, अशुद्ध से शुद्ध लिखना, ठीक है ना। तो कुल मिला के इसमें भाषा का प्रयोग किया जाएगा और इसके अंदर निम्न प्रकार के जो प्रश्न हैं वे कवर किए जाएंगे। बात करते हैं क्रियात्मक परीक्षण की। क्रियात्मक परीक्षण किस प्रकार का परीक्षण होता है, तो आपको बता दें, इससे पहले जो भाषात्मक परीक्षण था वो उन लोगों के लिए था जिन्हें भाषा का ज्ञान होता है, लेकिन जो क्रियात्मक परीक्षण उनके लिए होता है जिन्हें भाषा का ज्ञान नहीं होता, जिन्हें भाषा का ज्ञान कम होता है, जो पढ़ना लिखना नहीं जानते, ऐसे लोगों के लिए एक एक्टिविटी बेस्ड परीक्षण किया जाता है। इससे पहले क्या था, थ्योरी बेस्ड परीक्षण, यह एक्टिविटी बेस्ड परीक्षण, यानी उन्हें कुछ समस्यात्मक कार्य करने को दिया जाता है जो उन्हें करना पड़ता है। अब वो समस्यात्मक कार्य वास्तविक वस्तुओं के साथ दिया होता है उन्हें। अब किस प्रकार के हो सकते हैं, जैसे चित्र के बिखरे हुए टुकड़ों को क्रम में लगाकर, कुछ टुकड़े हैं एक क्रम में लगाना है उन्हें, ये आपका क्वेश्चन होगा। इसके बाद कोई चित्र है दे दिया, उसमें कोई असंभव बात दिखाई दे रही है आपको, उसको पहचानना है कि इसमें असंभव बात क्या है। जैसे कोई हाथी उड़ रहा है, तो हाथी उड़ रहा है तो उसमें यह असंभव है तो उसे पहचानना पड़ेगा। जो तीसरी समस्या दी जा सकती है वो है तिकोनी, चकोर और या फिर गोल वस्तुओं को जोड़कर एक आकृति को पूरा करना होता है। बात करें अगली समस्या की, तो उसमें जो भूल भुलैया के रास्ते से बाहर निकलना होता है। जैसे ये कुत्ता है और यहाँ पर पनीर का टुकड़ा है, तो जैसे छोटी कक्षाओं में हम करते थे, रास्ता निकालना होता था, कहीं पे बंद हो जाता था, फिर हम दूसरे रास्ते पे को आते थे, ठीक है, हमें पनीर के टुकड़े तक पहुंचना होता था। तो इस प्रकार की समस्या भी क्रियात्मक परीक्षण में दी जाती है। तो आपको हम बता दें कि जो क्रियात्मक परीक्षण है इसमें सारा एक्टिविटी बेस्ड परीक्षण होता है। फिर से बता दें, दो प्रकार के बुद्धि परीक्षण होते हैं। जो पहला परीक्षण होता है वो होता है व्यक्तिक, जो किसी एक पे किया जाता है। दूसरा होता है सामूहिक, सामूहिक पूरे ग्रुप पे करते हैं। अब इन दोनों के ही दो पार्ट्स हैं, इन दोनों के ही दो पार्ट्स हैं, एक होता है भाषात्मक और एक होता है क्रियात्मक। जिन्हें भाषा का ज्ञान है वे भाषा संबंधी प्रश्न पत्र उन्हें दिया जाता है, और जिन्हें भाषा का ज्ञान नहीं है उन्हें क्रियात्मक एक्टिविटी करा के देखी जाती है, उनसे वास्तविक वस्तुओं के साथ वो उनका बुद्धि परीक्षण होता है। चलते हैं आगे, तो आगे इसके अंदर आपको कुछ बुद्धि परीक्षणों के नाम दिए गए हैं, कौन सा व्यक्तिक है और कौन सा आपका सामूहिक है, इस चीज का पता अभी चलेगा। व्यक्तिक भाषात्मक या व्यक्तिक क्रियात्मक, सामूहिक भाषात्मक या सामूहिक क्रियात्मक, मतलब जोड़े बना दिए गए हैं, ठीक है। अब इनकी बात करेंगे कौन कौन से किस ग्रुप में आते हैं। आपको इसे समझाने से पहले आपको बता दूं, कि सीधा सीधा क्वेश्चन आता है कि निम्न में से कौन सा व्यक्तिक भाषात्मक परीक्षण है। चार ऑप्शंस दे दिए जाएंगे, उनमें से एक बिने साइमन स्केल आएगा, तो आपको उसको पहचानना है। तो इसी प्रकार से क्वेश्चंस आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस टॉपिक को। पहला है जैसे व्यक्तिक, जो किसी एक सिंगल आदमी पे किया जाए, भाषात्मक जिसे भाषा का ज्ञान हो परीक्षण। तो ऐसे दो परीक्षण है, पहला है बिने साइमन स्केल और स्टैनफोर्ड बिने स्केल, दो प्रकार के हैं। ये व्यक्तिक भी है और भाषात्मक भी है। सिंगल आदमी पे किए जाएंगे ये, और जिन्हें भाषा का ज्ञान है उन पर किए जाएंगे। अब बात करते हैं व्यक्तिक क्रियात्मक परीक्षण, जो किसी एक सिंगल आदमी पे किए जाएंगे लेकिन जिन्हें भाषा का ज्ञान नहीं है उन पर किया जाएगा। तो वे दो है, पोर्टियस भूल भुलैया परीक्षण, नाम से पता चल रहा है भूल भुलैया परीक्षण, और वैशलर वैल्यू टेस्ट। तो ये दूसरा परीक्षण है, ये व्यक्ति क्रियात्मक परीक्षण है। सामूहिक जो पूरे समूह में किए जाएंगे और जिन्हें भाषा का ज्ञान होगा उन लोगों पे किए जाएंगे। तो दो है, एक है army alpha test, very very important, very very important, army alpha test, और उसके बाद दूसरा है सेना सामान्य वर्गीकरण टेस्ट। इसी प्रकार जो ग्रुप में किए जाएंगे सामूहिक और क्रियात्मक, जिनमें भाषा का ज्ञान नहीं उन लोगों पे किया जाएगा। तो ऐसे दो है, army beta test very important, और शिकागो क्रियात्मक टेस्ट, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आपको पता होना चाहिए, ये नाम आ जाते हैं, आपको पता करना होता है कि इनमें से कौन सा आपका व्यक्तिक है, भाषात्मक है, कौन सा आपका सामूहिक क्रियात्मक है, इस प्रकार से पहचानना आपको होता है। तो ध्यान दीजिएगा, सिंगल आदमी पे चार टेस्ट किए जाएंगे, Binet Simon scale, Stanford Binet scale, Porteus भूल भुलैया परीक्षण और वेसलर वैल्यू टेस्ट। ये चारों चारों सिंगल आदमी पे होते हैं और जो नीचे के चारों है वे ग्रुप में किए जाते हैं। बस फर्क इस बात का है, जो पहले दो है वे भाषात्मक है, फिर बाद के दो क्रियात्मक है, पहले दो भाषात्मक है, फिर बाद के दो क्रियात्मक है। तो पूरा नाम बनता है आपका। इस तरीके से ये आपको याद करने पड़ेंगे। इस पेज का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको याद करके डाल दीजिए। आपको याद करने ही करने हैं, कोई और ऑप्शन नहीं है। इन बुद्धि परीक्षणों का क्लासिफिकेशन यहाँ पर दिया गया है, ये आपको याद करना ही करना है। बहुत ईजी है, एक दो बार पढ़ोगे ऑटोमेटिकली ये याद हो जाएगा। देखो भूल भुलैया से ना याद रखिए कि एक एक्टिविटी बेस्ड है, मतलब ये तो क्रियात्मक है, ये तो पता चला क्रियात्मक है, लेकिन ये एक सिंगल आदमी पे होता है, ठीक है। इसी प्रकार से आप अलग अलग ट्रिक बना सकते हो। जो आर्मी, आर्मी वर्ड से क्या बनता है, देखो आर्मी वर्ड जहां भी है, सेना वर्ड जहां भी है, शिकागो ये वर्ड जहां है, समझो यहां ग्रुप की बात चल रही है, तो ये सामूहिक है, ये सामूहिक है। बस पहले दो आपके भाषात्मक है, बाद के दो आपके क्रियात्मक है। आपको याद करना, आप कैसे भी याद करें वो अपनी अपनी स्ट्रेटजी हो सकती है। आगे चले तो बुद्धि परीक्षणों की उपयोगिता, क्या क्या उपयोगिता है, क्यों बुद्धि परीक्षण लाने पर मजबूर किया गया, क्यों इनकी इनकी कमी महसूस हुई, हमें बुद्धि परीक्षण करने पड़े। तो कारण क्या क्या है, जो पहला कारण आता है सर्वोत्तम बालक का चुनाव करने में।
<coughs> सॉरी, सर्वोत्तम बालक का चुनाव करने में कोई बच्चा है, उस जीनियस बच्चा निकालना है आपको किसी ग्रुप में से, तो उसका चुनाव करने में बुद्धि परीक्षण की उपयोगिता है। पिछड़े बालकों का चुनाव करने में, जो बालक बहुत पिछड़े हुए हैं, जिन पर अलग से ध्यान देना है हमें, उनका चुनाव करने में भी बुद्धि परीक्षण की उपयोगिता बहुत ज्यादा है। अपराधी व समस्यात्मक बालकों का सुधार करने में, जो अपराधी बालक होते हैं, बाल सुधार गृह में जो बालक जाते हैं, जो समस्यात्मक बालक होते हैं, उनका सुधार करने में भी बुद्धि परीक्षण की आवश्यकता पड़ती है। बालकों का वर्गीकरण करने में, जैसे group A, group B, group C, group A में बहुत जीनियस बच्चे, बी में जस्ट एवरेज बच्चे और सी में जो नहीं समझ पाते चीजों को इजीली, वे बच्चे वर्गीकरण करने में, फिर उनके अलग क्लास चलाने में, उस प्रकार का वर्गीकरण करने में बुद्धि परीक्षण की बहुत जरूरत होती है, बहुत महत्ता होती है। बालकों की विशिष्ट योग्यताओं का ज्ञान करने में, कुछ बच्चों में कुछ स्पेशल मतलब गिफ्ट्स होते हैं भगवान के दिए हुए, तो उनको ज्ञान कर, उनका पता लगाने में भी आपका बुद्धि परीक्षण की आवश्यकता होती है। बालकों की क्षमता के अनुसार कार्य करवाने में, बालक की क्षमता कितनी है उसके अनुसार कार्य करवाने में भी बुद्धि परीक्षणों की आवश्यकता होती है। बालकों की व्यावसायिक योग्यता का ज्ञान करने में, उनकी व्यावसायिक योग्यता क्या है, उनका कैरियर फील्ड क्या होना चाहिए, क्या चुनाव करना चाहिए, उसके लिए भी बुद्धि परीक्षण बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। बालकों की भावी सफलता का ज्ञान करने में, मतलब बालक की जो सफलता है वो इस फील्ड में सक्सेस हो गया है, फेलियर होगा, इस चीज का पता करने में भी आपका बुद्धि परीक्षण की बहुत उपयोगिता है। अपव्यय का निवारण करने में, अपव्यय का निवारण, ये बहुत ही ज्यादा थोड़ा डीप कॉन्सेप्ट है। अपव्यय मतलब क्या होता है? एक होता है अपव्यय, एक होता है कम खर्च करना, एक ज्यादा खर्च करना। जब चीजें ज्यादा खर्च होती है तो थोड़ा सा नुकसान होता है उस चीज का, मतलब आप किसी फील्ड में बहुत ज्यादा खर्च कर रहे हो, ठीक है, अब आपको चाहिए कि मुझे सेम आउटपुट चाहिए लेकिन खर्च कम होना चाहिए, तो उस सिचुएशन का समाधान भी आपका बुद्धि परीक्षण ही करता है। वो कैसा करता है, वो आपको जो हमारी ये सीरीज है इसके लास्ट चैप्टर में आपको पता चलेगा कि अपव्यय का निवारण बुद्धि परीक्षण किस प्रकार कर सकता है। राष्ट्र के बालकों की बुद्धि का ज्ञान करने में, जो राष्ट्र के बालक होते हैं उनकी बुद्धि का ज्ञान करने में भी, जैसे नेशनल ओलंपियाड वगैरह एग्जाम होते हैं, ये बुद्धि परीक्षण का ही एक प्रकार है, तो राष्ट्र के बालकों की बुद्धि का ज्ञान करने में भी आपका बुद्धि परीक्षण बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। बाद नेक्स्ट वीडियो में हम और भी ज्यादा डीपली जाएंगे और अच्छे अच्छे जो कॉन्सेप्ट है जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है उन्हें कवर करेंगे। तो प्लीज वीडियो अच्छी लगेगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि इस प्रकार की वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहे। और अगर आप गवर्नमेंट टीचिंग की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हर एक वीडियो देखनी ही पड़ेगी इस प्लेलिस्ट की, ताकि आप हर चीज़ क्लियर कर सकें अपनी। कोई भी सुझाव हो, कोई भी बात बोलनी है, प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना, हम उस पर गौर फरमा के आपकी जो ज़रूरत है, आपकी रिक्वायरमेंट है, उसको भी दूर ज़रूर करेंगे। Thank you so much for watching this video.